Assalamu Aalaikum Friends, मेरा इस YouTube channel the Mahafuzur Homeopathy में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। मैं आज आप लोगों को जर्मन कंपनी की adel 64 drop के बारे में जानकारी दूंगा और इस ड्रॉप को आप किस किस काम पे इस्तेमाल कर सकते हैं उसके बारे में पूरी जानकारी दूंगा। इस adel 64 drop जो है यूरिक एसिड की समस्या के लिए बहुत ही अच्छी है और आपके शरीर में यूरिक एसिड की लेवल हाई हो गई है तो उसको अच्छी तरह से मैनेज करने के लिए यानी कि ठीक रखने के लिए इस adel 64 drop बहुत ही अच्छी है। इस यूरिक एसिड के चलते गाउट की समस्या दिखाई देती है तो उस गाउट की समस्या को पूरी तरह से ठीक करने के लिए भी इस adel 64 drop बहुत ही अच्छी है। इस ड्रॉप का कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। अगर आप इसे इस्तेमाल करेंगे तो आपकी जो यूरिक एसिड की समस्या है वो समस्या आपकी पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। शरीर में यूरिक एसिड बढ़ जाने से हाथ की उंगलियों में और पैर की उंगलियों में बहुत ज़्यादा दर्द होती है और वो जगह फूली रहती है, तो उसे एक कम करने के लिए इस adel 64 drop बहुत ही अच्छी है। उसके साथ साथ जो है आपकी हाथ पैर की उंगलियों में स्वेलिंग की समस्या रहती है और स्वेलिंग के साथ साथ स्टिफनेस यानी कि अकड़न जकड़न की समस्या रहती है तो भी आप इस adel 64 drop को यूज कर सकते हैं। और आपकी हाथ पैर की उंगलियों में यानी कि जॉइंट में अगर पेन होती है तो उस पेन को ठीक करने के लिए भी इस adel 64 drop जो है वो बहुत ही अच्छी है। शरीर की हाई यूरिक एसिड को मैनेज करने के लिए इस ड्रॉप बहुत ही अच्छी है। और आपकी शोल्डर में साथ साथ आर्म्स में अगर पेन रहती है तो भी इस adel 64 drop बहुत ही अच्छी है। यूरिक एसिड की समस्या के चलते किडनी जो है वो डैमेज पड़ जाती है, तो उसको इम्प्रूव करने के लिए यानी कि ठीक रखने के लिए भी इस adel 64 drop बहुत अच्छी है। तो फ्रेंड्स अब हम जान लेते हैं इस ड्रॉप को आप किस तरह से इस्तेमाल करेंगे। अगर आप बड़े हैं तो उस कंडीशन के लिए आपको 20 बूंद आधे कप पानी में मिलना होगा, मिला के दिन में 3 बार, एक बार सुबह, एक बार दोपहर, एक बार रात के टाइम पीना होगा। और बच्चे के लिए इस ड्रॉप को 10 बूंद आधे कप पानी में मिलना होगा, मिला के दिन में 3 बार यानी कि सुबह, दोपहर और एक बार रात के टाइम पीना होगा। इस तरह से अगर आप इस adel 64 drop को आप अपनी यूरिक एसिड की समस्या के लिए इस्तेमाल करेंगे तो आपकी शरीर में जो यूरिक एसिड की मात्रा हाई हो गई है वो समस्या आपकी पूरी तरह से ठीक हो, हो जाएगी। उस यूरिक एसिड के चलते शरीर की जॉइंट में जो पेन रहती है तो उस पेन को भी पूरी तरह से ठीक कर देगी। तो फ्रेंड्स आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको मेरा इस वीडियो अच्छा लगा तो जरूर लाइक कर दीजिए, नीचे जरूर कमेंट कर दीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ अपनी फैमिली मेम्बर के साथ जरूर शेयर कर दीजिए। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, उसके साथ साथ नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। Thank you.